नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि एप्रिग्लिम M टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है एप्रिग्लिम M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और एप्रिग्लिम M टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे की Apreglim M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Apreglim M एक ब्रेंड नेम है, Apreglim M Tablet के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, Apreglim M Tablet के अंदर soft composition glymepiride और metformin होता है, जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरण में न हो रहा हो, तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली एप्रिग्लिम M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। एप्रिग्लिम M टैबलेट का उप्योगर टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरण में करने के लिए किया जाता है। नियंतरण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती को डाइबिटीज की समस्या है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में एप्रिग्लिम एम टाबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में एप्रिग्लिम एम टाबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे दस्त होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूप कम लगना, मुँं के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स एप्रिग्लिम एम टाबलेट की वज़ह से हो सक अब हम डिसकस करेंगे की Apariglim M Tablet को कैसे लेना recommended होता है. Apariglim M Tablet को सुबह breakfast के समय खाना खाते समय बीच में लेना recommended होता है. या Apariglim M Tablet को खाना शुरू करने से तुरनत पहले लेना recommended होता है. आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में एप्रिग्लिम M1 टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं। लेकिन शरीर में ब्लड शुगर की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्टर डोज को बढ़ा कर एप्रिग्लिम M2 टैबलेट को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह दे सकते हैं। एप्रिग्लिम M टैबलेट को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। नियंत्रन में करने के लिए आपको एप्रिग्लिम M टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता वतनाव से बचना चाहिए परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप one डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर एप्रिग्लिम M टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको मैं ब्लड शुगर के लेविल को नियंत्रन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है ट्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए एप्रिग्लिम M टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका एप्रिग्लिम M टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं